9 November साल 1947 में जूनागढ़ रियासत का भारत गणराज्य में विलय हुआ। आज़ादी वाले दिन ही जूनागढ़ के नवाब Mohammad Mahabat Khan III ने Pakistan में विलय का निर्णय लिया। अगस्त से शुरू हुए जूनागढ़ के विलय का यह अध्याय नवंबर में तब खत्म हुआ जब Sardar Patel ने वहां सेना भेजने का निर्णय लिया। भारत की सेना ने जूनागढ़ को चारों ओर से घेर लिया। परिणाम स्वरूप जूनागढ़ आज के दिन भारत का हिस्सा बना। 9 November साल 2000 में भारत गणराज्य के 27वें राज्य के रूप में उत्तराखंड राज्य का गठन किया गया। साल 2000 में अपने गठन से पूर्व यह उत्तर प्रदेश का भाग था। साल 2000 से 2006 तक यह Uttaranchal के नाम से जाना जाता था। Dehradun उत्तराखंड की अंतरिम राजधानी होने के साथ ही इस राज्य का सबसे बड़ा नगर है। Gairsain नामक एक स्थान को इसकी भौगोलिक स्थिति को देखते हुए भविष्य की राजधानी के रूप में प्रस्तावित किया गया है। राज्य में हिंदू धर्म की पवित्र नदियों Ganga और Yamuna के उद्गम स्थल Gangotri और Yamunotri स्थित हैं। उत्तराखंड चिपको आंदोलन के जन्म स्थान के नाम से भी प्रसिद्ध है। 9 November साल 1953 में Cambodia ने France से स्वतंत्रता प्राप्त की। Cambodia से पूर्व इसे Kampuchea के नाम से भी जाना जाता था। इसका नेतृत्व राजा से राजनेता बने Norodom Sihanouk ने किया। Panom Penh इस देश का सबसे बड़ा शहर और इसकी राजधानी भी है। Cambodia का उदय एक समय शक्तिशाली रहे हिंदू और बौद्ध खमेर राज्य से हुआ। इस साम्राज्य ने 11वीं से 14वीं सदी के बीच पूरे हिंद चीन Indochina क्षेत्र पर शासन किया।